जहाँ के मर्द महिलाओं को हमेशा नीचा दिखाने की कोशिश में रहते।
अरे अभी तक खाना नहीं आया। क्या मुझे एक और शादी करने की ज़रूरत है?
नहीं जी नहीं, ऐसा मत करना, वरना मैं कहाँ जाऊँगी? खाना लेकर मैं अभी आई जी। गाँव की पंचायत में भी फैसले हमेशा औरतों के खिलाफ ही रहते।
मैं जो फैसला सुनाता हूँ वो भगवान की आज्ञा होती है। इस लड़की ने अपने मन से शादी करके अच्छा नहीं किया। लड़के को घर भेज दो और इसकी शादी इसकी जाति की किसी लड़के से करवा दो। लेकिन ये लड़की, इसे तो गाँव के बाहर निकाल दो।
नहीं नहीं जमींदार साहब, ये क्या बोल रहे हैं? ऐसा नहीं हो सकता। मेरी बेटी मासूम है, इसे अच्छे बुरे की समझ नहीं है। अरे कहाँ जाएगी ये बेचारी?
कहाँ जाएगी? इतनी चिंता है तो पूरे परिवार का गाँव निकाला कर देते हैं।
बेचारे पूरे बसे बसाए परिवार को गाँव छोड़ना पड़ता है।
चाहे जो हो, अगर बेटियों को कंट्रोल नहीं कर सकते तो गाँव में रहने का कोई मतलब नहीं है। कोई भी अपने हिसाब से कुछ नहीं कर सकता, सब ईश्वर की मर्ज़ी से ही होगा।
सरपंच साहब, जमींदार साहब, वो कालिया है ना, उसकी बेटी पढ़ने के लिए शहर जा रही है।
अच्छा, ये कब हो गया? और कालिया की हिम्मत कैसे हो गई ऐसा करने की? लेकर आओ उसे और उसकी बेटी को।
बस फिर क्या था, हाजिर हो जाते हैं कालिया और उसकी बेटी सरपंच के सामने।
अरे कालिया, ये क्या सुनने में आ रहा है? बेटी को इंजीनियर बना रहा है तू? और ये बता, गाँव में तो स्कूल नहीं है, फिर कहाँ से इतनी क्लास पास कर गई तेरी बेटी?
राधा, जो कि कालिया की बेटी है, उसे लगता है कि सरपंच उसकी तारीफ कर रहे हैं।
<laughs> सरपंच जी, मैंने ऑनलाइन पढ़ाई की है, डिस्टेंस लर्निंग से। सभी में मैंने अच्छे नंबर पाए हैं, जिसे देखते हुए शहर की इंजीनियरिंग कॉलेज में मुझे स्कॉलरशिप मिली है।
वाह जी वाह, क्या होती है ये? पहले तो ये बताओ, फिर आगे की बात करते हैं।
पूरा गाँव राधा की बात सुन रहा था और राधा बोलती जा रही थी।
तो ऐसे मैं फ्री में एक अच्छी शिक्षा लेकर गांव में जो कुछ परेशानियां हैं, जैसे बिजली, पानी और इंटरनेट जैसी समस्याओं के लिए काम करूंगी। मैं गांव को शहर से जोड़ने के लिए पुल का निर्माण करवाने का प्रस्ताव रखूंगी। मुझे पूरी उम्मीद है कि जल्द ही हमारा गांव भी तरक्की की राह पर चल पड़ेगा।
राधा की बात सुनकर सारे गाँव वाले ताली बजाने लगते हैं। सरपंच को समझ नहीं आता कि वो क्या करे।
चुप रह नादान लड़की, गाँव के खिलाफ जाने के लिए तुझे गाँव से बेदखल कर दिया जाएगा, वो भी पूरे परिवार के साथ। और हाँ, अगर ठीक से गाँव में रहना चाहती है तो ये पढ़ाई लिखाई छोड़ दे।
हम तेरे लिए गाँव का कोई होनहार लड़का देखेंगे।
तभी गाँव का एक आदमी बोल पड़ता है।
अरे नहीं नहीं सरपंच जी, राधा बिटिया जो बता रही है, अगर वैसा हो जाए तो हम लोगों को पैसा कमाने के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा।
हाँ जी, और ना ही कोसों दूर पानी के लिए भटकना पड़ेगा। हमारे बच्चे भी अच्छी पढ़ाई कर सकेंगे और आगे बढ़ेंगे, ना कि हमारी तरह खेती करते बैठेंगे। क्यों गाँव वालों, राधा बिटिया का साथ देना चाहिए ना?
सरपंच देखता है कि गाँव राधा के साथ है, बहुत ही चालाक किस्म का इंसान होता है।
<laughs> अरे सरपंच साहब, आपको बहुत ही होशियारी से काम लेना पड़ेगा। एक बार गाँव तरक्की कर गया, यहाँ के बालक पढ़ लिए तो कोई ना पूछेगा आपको। <laughs> और फिर ये जो बेटा और बेटी है ना आपके, इनको भी आम लोगों की तरह ही जीवन जीना होगा।
हाँ लेकिन करे तो क्या करे?
<laughs> वो ना आप मुझ पर छोड़ दीजिए, बस मैं जैसा बोलूँ करते जाइए।
जब गाँव वाले सोकर उठते घर के बाहर और साथ ही वो लोग जिन्होंने राधा का सपोर्ट किया था, उनके घर के आगे लाल रंग से कल आउंगी लिखा होता है।
कल आऊँगी? ये क्या होता है?
अरे यह तो खून से लिखा है, लगता है कोई भूत प्रेत या चुड़ैल का साया है। चलो सरपंच जी के पास चलते हैं।
और ये तो बड़ी मुश्किल की बात है। चलो मैं एक बाबा को जानता हूँ, उन्हें बुला लेता हूँ।
सरपंच बाबा को लेकर गाँव के घर के बाहर जाता है।
ओहो, तो ये वो चुड़ैल है जो उन लोगों को निशाना बनाते हैं जो गाँव को बदलने का सपना देखते हैं। वो गाँव को ऐसे ही संपन्न देखना चाहती है, वो नहीं चाहती कि कोई बाहरी यहाँ का कायाकल्प करे। क्या तुम लोगों में से किसी ने गाँव को बदलने की सोच रखी है?
मेरी राधा घर से गायब हो गई है। अरे कोई तो बचाओ, मेरी बच्ची कहाँ गई?
चुड़ैल तेरी बच्ची को ले गई, अब वो उसे श्रापित करके छोड़ेगी।
तभी बुरी सी हालत में राधा भी वहाँ आ जाती है। उसके बाल चुड़ैल की तरह फैले होते हैं और कपड़ों में खून लगा होता है। सभी राधा को देखकर डर जाते हैं।
माँ, पता नहीं मुझे कौन उठा कर ले गया था।
अरे दूर दूर हो जा चुड़ैल, अब हम लोग इस गाँव में नहीं रुकेंगे।
अरे कैसे बातें कर रहे हैं आप? कल तो आप मेरे भरोसे गाँव का हुलिया बदलने, अपने बच्चों को पढ़ाने।
ऐसे ही ये तुम्हारे घर के बच्चों को भी ले जाएगी।
गांव वाले राधा को गांव से बाहर निकाल देते हैं। उसके माँ बाप रोते रहते हैं, लेकिन गांव वाले नहीं मानते।
मैं भी अपनी बहन के साथ गांव के बाहर रहूंगा, लेकिन वो पढ़ाई नहीं छोड़ेगी।
वहीं सरपंच के घर पर सलाहकार कहता है,
देखा, सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी।
लेकिन अगले ही दिन सरपंच के घर के बाहर भी वही शब्द लिखे होते हैं और फिर सरपंच की बीवी कहती है,
हमारी बेटी को किसी ने अगवा कर लिया है।
अरे गांव वालों, मैंने सरपंच जी की बेटी को देखा था, वो चुड़ैल उसे उठाकर ले जा रही थी।
नहीं नहीं सरपंच जी, आप नहीं जानते, वो चुड़ैल अब आपकी बेटी में आ जाएगी, जैसे राधा के अंदर आ गई थी।
तभी सरपंच की बेटी वैसी ही हालत में वहां आती है जैसे राधा आई थी।
पापा, पता नहीं कैसे मैं गायब हो गई थी। चुड़ैल, इसके अंदर भी चुड़ैल का साया है, मारो इसे। अरे नहीं नहीं, इसे भी राधा के पास गांव के बाहर ही भेज दो।
अरे चुप रहो, मेरी बेटी कहीं नहीं जाएगी और चुड़ैल वुड़ैल कुछ नहीं होता है।
अरे कैसे बात कर रहे हो सरपंच जी, आप तो बोल रहे थे कि आपका फैसला भगवान का ज्ञान होता है, तो अपने पर बात आई तो अब आप ऐसे बोल रहे हैं। अरे ना ना ना, आपको अपनी बेटी को त्यागना ही होगा। अरे बुलाओ बाबा को।
मैं, मैं कोई बाबा नहीं हूँ, मैं तो मोची था। ये सलाहकार महोदय ने मुझे कहा था एक्टिंग करने को, अब वो, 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 वो मुझे पैसे देने वाले हैं। अब, अब, अब मुझे माफ कर दो, <laughs> गलती हो गई, मुझे माफ कर दो। <laughs>